So hey guys this is Sandeep here and you are watching Chromatech YouTube channel. तो यार यहाँ पे पिक्सल एक्सपीरियंस प्लस और normal edition दोनों का अपडेट आ चुका है Redmi Note 5 Pro के लिए। तो इस अपडेट के अंदर आपको काफ़ी सारे फिक्सेस देखने को मिल जाते हैं, काफ़ी सारी इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाती है और कुछ इंस्ट्रक्शन भी आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल है, तो वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो I hope आप वीडियो को फुल एंड तक जरूर से वॉच करोगे और अगर आप चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे कर लेना और वीडियो को लाइक जरूर से यहाँ पे कर देना। सो गाइस सबसे पहले बात करते हैं इसके चेंज लॉग की। तो मैं ऑफिशियल साइट के ऊपर आ चुका हूँ pixel experience dot O R G के ऊपर। तो यहाँ पे मैंने Redmi Note 5 Pro global और प्रो है जो दोनों का जो सेम ही डिवाइस है, तो यहाँ पे उसका जो है अपडेट डाउनलोड करने के लिए आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे टेन वाला जो मिल जाता है normal edition और सेकंड आपको मिलता है प्लस एडिशन। तो दोनों में से आप कोई भी डाउनलोड कर सकते हो। जस्ट डिफरेंस इतना है कि आपको प्लस एडिशन के अंदर कुछ कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाती है जो रिक्वायर्ड होती है एक यूजर को। नेक्स्ट यहाँ पे जो चेंज लॉग है वो सबके लिए यहाँ पे सेम है, I mean normal edition है उसका भी सेम है और जो है प्लस एडिशन है दोनों का सेम रहता है, तो उसको आप ध्यान में रखना। तो चेंज लॉग के अंदर जो है नाइट लाइट को फिक्स कर दिया गया, ड्रैग को रिमूव कर दिया गया, अगस्त का सिक्योरिटी पैच लेवल दे दिया गया है यहाँ पे और ब्लॉब्स को अपडेट किया है। और जो है आपको एक वार्निंग है यहाँ पे कि आपको जो है पबजी हाई ग्राफिक्स के ऊपर रन करने के लिए कोई भी कस्टम कर्नल फ्लैश नहीं करना इस रोम के अंदर। सो, अभी हम यहाँ पे चलते हैं सबसे पहले सेटिंग के अंदर। तो यहाँ पे मैं आपको अबाउट फोन के अंदर चेक करवा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो अगस्त का सिक्योरिटी पैच लेवल आपको मिल जाता है और जो कर्नल वर्जन है वो whyred प्लस देखने को मिलता है। पिक्सल एक्सपीरियंस whyred प्लस का कर्नल आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है, काफी अच्छी इंप्रूवमेंट्स के साथ ये अपडेट आया है। सिस्टम के अंदर चलते हैं तो सिस्टम के अंदर आपको अपडेटर मिल जाता है। सो यहीं से आप ओटी अपडेट कर सकते हो अगर आप प्रीवियस बिल्ड के ऊपर हो। गेस्चर्स के अंदर आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। स्वाइप टू स्क्रीनशॉट वर्क करता है। गेस्चर नेविगेशन के अंदर काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। इस पिल को आप हाइड कर सकते हो with the help of this option. So ये आपको एक ऑप्शन यहाँ पे बेनिफिट मिल जाता है। सो इसको भी आप सिस्टम लेसली जो है रिमूव कर सकते हो। यहाँ पे आपको थोड़ा सा डिफरेंस मिल जाता है normal edition और जो प्लस एडिशन है इसके अंदर। यहाँ पे थोड़ी सी कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाती है जैसा मैंने आपको पहले ही बताया था। और यहाँ पे आपको जो है ऑप्टिमाइजेशन मिलती है काफी अच्छी, same optimization as normal edition के आपको रिलेटेड देखने को मिल जाती है। सो पावर मेन्यू के अंदर आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, आप इनको कस्टमाइज कर सकते हो। काफी सारे और भी ऑप्शन है जिसको आप जो है यूज कर सकते हो अगर आपको यूज करना है तो। उसके बाद चलते हैं स्टेटस बार के अंदर। स्टेटस बार के अंदर भी काफी सारे ऑप्शंस है लाइक नेटवर्क ट्रैफिक इंडिकेटर, ये काफी यूजफुल फीचर है और ये काफी अच्छे से वर्किंग है।
और आइकन जो आप चेंज कर सकते हो, बैटरी स्टाइल को चेंज कर सकते हो वगैरह, काफ़ी सारे ऑप्शंस है। ब्राइटनेस स्लाइडर रिलेटेड भी आपके काफ़ी सारे ऑप्शंस है, टाइटल विजिबिलिटी वगैरह के काफ़ी सारे ऑप्शंस है और क्विक सेटिंग एनिमेशन का भी ऑप्शन मिल जाता है। एंड नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे कुछ भी और कस्टमाइज करने का वो नहीं मिलता। अगर थोड़ी सी और कस्टमाइजेशन चाहिए ना तो पिक्सल एक्सपीरियंस फैन एडिशन को आप यूज कर सकते हो, वो उसके अंदर थोड़ी सी आपको बेटर कस्टमाइजेशन और मिल जाती है अगर आपको यहाँ पे यूज करना हो तो। और सिक्योरिटी के अंदर फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट दोनों काफी अच्छे से वर्किंग है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे वाईफाई कॉलिंग की। तो वाईफाई कॉलिंग आपका काफी अच्छे से वर्किंग है, मैंने टेस्ट किया, जियो टू जियो मैंने चेक नहीं किया, बट एयरटेल टू एयरटेल मैंने यहाँ पे जो है वीडियो कॉलिंग चेक किया है, वो काफी अच्छे से वर्क कर रहा है, कोई भी इशू नहीं आ रहा। और बैटरी लाइफ काफी अच्छी यहाँ पे इंप्रूव्ड देखने को मिलती है। इस रोम की बैटरी लाइफ सबसे बेस्ट है अगर आप किसी भी कस्टम रोम के अंदर इसको कंपेयर करो, बिकॉज यहाँ पे लिमिटेड आपको कस्टमाइजेशन देखने को मिलती है। सो आपका सीपीयू ज्यादा यहाँ पे लोड नहीं लेता, उसकी वजह से आपको यहाँ पे थोड़ी सी बैटरी लाइफ इंक्रीज हो जाती है। ऑलमोस्ट एट टू नाइन आवर्स का आपको स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिल जाएगा अगर आप गेमिंग नहीं करते। और एज डेली ड्राइवर आप इसको जो है डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो, कोई भी चार्जिंग इशू नहीं है। मैंने यहाँ पे काफी अच्छे से इसको जो है टेस्ट किया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो बैटरी यूसेज वगैरह आपको काफी अच्छी बैटरी बैकअप इस रोम के अंदर देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट जो बग्स थे वो हम चेक कर लेते हैं कि फिक्स हुए हैं या नहीं। तो डार्क थीम को पहले चेक कर लेते हैं, वो आपका यहाँ पे काफी अच्छे से वर्किंग है। और नेक्स्ट बात करते हैं नाइट लाइट की, जो कि पहले यहाँ पे वर्क नहीं करता था। So as you can see this is working perfectly और यहाँ पे कोई भी इशू नहीं है। और आप इसकी इंटेंसिटी को भी चेंज कर सकते हो और इसको शेड्यूल भी कर सकते हो। अडेप्टिव ब्राइटनेस वो भी आपका काफी अच्छे से वर्क करता है, सो उसके अंदर मुझे कोई भी इशू नहीं आया। सो काफी अच्छी आपको ब्राइटनेस ड्यूरिंग द डे आपको देखने को मिल जाती है, कोई भी इशू नहीं आएगा। लाइव डिस्प्ले के अंदर कलर कैलिब्रेशन का ऑप्शन मिल जाता है, जिसके थ्रू आप जो है डिस्प्ले का कलर वगैरह जो है चेंज कर सकते हो, उसके अंदर भी आपको कोई इशू नहीं आएगा। स्टाइल्स एंड वॉलपेपर के अंदर आपको काफी सारे जो है ऑप्शंस मिल जाते हैं। अगर आप डिफरेंट सेट्स ऑफ जो है स्टाइल्स यूज करना चाहते हो तो आप यहाँ से ट्राई कर सकते हो। वॉलपेपर के अंदर आपको पिक्सल के वॉलपेपर मिल जाते हैं, बट यहाँ पे जो है लाइव वॉलपेपर नहीं है, आपको स्टैटिक देखने को मिलते हैं। So as you can see यहाँ पे आपको जो है स्टैटिक वॉलपेपर देखने को मिलेंगे। सो स्क्रीन टाइम आउट का ऑप्शन है, रोटेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है जो कि काफी अच्छे से वर्किंग है। सो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। सो आप यहाँ पे देख सकते हो ये काफी अच्छे से वर्क करता है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे font size, display size, clock या आप जो है स्क्रीन सेवर इसको बोल सकते हो, उसको भी सेट कर सकते हो। ये काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। लॉक स्क्रीन डिस्प्ले के ऊपर आपको प्लेंटी ऑफ ऑप्शंस मिल जाते हैं, आप इनको भी सेट कर सकते हो।
और tap to wake and tap to sleep का फंक्शन है वो काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। मैंने चेक किया है, दोनों फंक्शन काफ़ी अच्छे से वर्क करते हैं। नेक्स्ट फीचर है एम्बिएंट डिस्प्ले का, तो इसको भी आप एंजॉय कर सकते हो, इसको आप सेट कर सकते हो, बट मैं रिकमेंड नहीं करूंगा बिकॉज हमारा डिस्प्ले एमोलेड नहीं है। इस बात कर लेते हैं यहाँ पे बैंकिंग एप्स की, तो विद रूट और विदाउट रूट आपका दोनों अच्छे से वर्क करेंगे बिकॉज यहाँ पे सी टी एस प्रोफाइल आपका ट्रू है विदाउट मैजिस्क हाइड, और जो डिवाइस है वो भी आपका यहाँ पे सर्टिफाइड है, तो उसके अंदर आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। सो दोनों अच्छे से आपके वर्क करेंगे, सभी ऐप्स आपके वर्क करते हैं। मैं आपको जी पे दिखा देता हूँ, आपका काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। सो मैंने जी पे को यहाँ पे जो है लॉगिन कर रखा है, तो मुझे यहाँ पे कोई भी इशू नहीं है। बात कर लेते हैं इसके अंदर रैम मैनेजमेंट, इसकी परफॉर्मेंस की। तो सबसे पहले मैं कुछ ऐप्स को ओपन कर लेता हूँ। रोम काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, कोई भी आपको इशू नहीं आएगा। सो, मुझे इसकी स्मूथनेस के अंदर कोई भी इशू नहीं आया। काफ़ी अच्छे जो है एनिमेशंस आपको एंड्रॉयड 10 के देखने को मिल जाते हैं, कहीं पे भी आपको कुछ लैग फील नहीं होगा। और जो रैम मैनेजमेंट है वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। और जो पिल है वो भी आपकी काफ़ी अच्छे से वर्क करती है। सो, उसके अंदर आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। और परफॉर्मेंस इस रोम की आपको पता ही है, एज ए डेली ड्राइवर अगर आप यूज़ करना चाहते हो सो इससे बेस्ट रोम आपको Redmi Note 5 Pro के लिए कहीं भी नहीं मिलेगी। सो, अभी हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि आपको ग्राफिक्स सेटिंग क्या देखने को मिलती है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। अगर आप ग्राफिक्स के अंदर जाओगे तो smooth plus medium and balance plus medium का ऑप्शन है और हाई का आपको ऑप्शन नहीं देखने को मिलता। So as you can see आपको एच डी का भी ऑप्शन नहीं देखने को मिलेगा। सो, इस टाइप से आपको कुछ ये रोम मिल जाती है। और इसके अंदर आप कोई भी जो है कस्टम कर्नल मत फ्लैश करना, बिकॉज यहाँ पे जो चेंज लॉग के अंदर पहले से ही मेंशन किया गया कि आप कोई भी कस्टम कर्नल इसके अंदर यूज नहीं कर सकते पबजी को हाई ग्राफिक्स के ऊपर रन करने के लिए। सो, उसका ध्यान आप रखना, बिकॉज ये एक गेमिंग रोम तो नहीं है, तो उसके लिए मैं आपको यहाँ पे पहले ही बता देता हूँ। अभी बात कर लेते हैं इसके अंदर आपको स्टॉक कैमरा कौन सा मिलता है। यहाँ पे जो है आपको लीनेज ओएस का ओल्ड स्नैपड्रैगन वाला कैमरा देखने को मिल जाता है। इस टाइप से आपको ये कैमरा मिलता है। जी कैम 7.4 काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, कोई भी इशू नहीं आ रहा मुझे तो। एंड जो टी आर कैमरा वो भी काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। अगर आपको ये दोनों कैमरास चाहिए तो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, सो आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। सेम वर्जन है, बिल्कुल लेटेस्ट वाले। इस रोम को कैसे फ्लैश कर सकते हो, सबसे पहले आपको वाइप के अंदर आना है, Dalvik cache, system, vendor data, इन सबको स्वाइप टू वाइप कर देना है। उसके बाद आपको जो है रोम की फाइल को फ्लैश कर देना और रीबूट कर देना। उसके बाद आपका डिवाइस सक्सेसफुली यहाँ पे रीबूट हो जाएगा। अगर कोई इशू आता है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो, Telegram पे ज्वाइन हो सकते हो। सो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई है। पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मैं मिलता हूँ आपसे एक नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए गुड बाय।